जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel gs magnet में। जैसा कि जो बिहार पुलिस मद्य निषेध विभाग में वैकेंसी आपका छः सौ नवासी सीटों पर निकला है, इस छः सौ नवासी सीट में अपना एक सीट पक्का करने के लिए आज के इस सेशन में हम लोग साइंस यानी कि विज्ञान के प्रश्नों को कवर करेंगे, जो आपका प्रैक्टिस सेट नंबर तेरह रहेगा। इसके पहले हम लोग विज्ञान से 12 प्रैक्टिस सेट और जीके जीएस से 15 प्रैक्टिस सेट को सॉल्व किया है और इन प्रैक्टिस सेट के सारे के सारे प्रश्न आपके न्यू पैटर्न पर आधारित है, जो आपके बिहार पुलिस मद्य निषेध का सिलेबस है। और हाल ही में जो आपका छिहत्तर पदों पर जो बिहार मद्य निषेध का एग्जाम हुआ था, उस प्रश्न पे आधारित इस सेशन के सारे के सारे प्रश्न हैं। तो अगर आप सभी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाले बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपसे VVI प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट छूट ना पाए। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम लोग अपने पहले प्रश्न पे आते हैं। पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप सभी से, आप सभी आंसर करने के लिए तैयार हो जाइए और वीडियो को लास्ट तक देखिए और अपना अपना स्कोर कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलिए आते हैं हम लोग अब अपने पहले प्रश्न पे। जैसा कि हम लोग अपने पहले प्रश्न पे आ चुके हैं, पहला प्रश्न पूछा जा रहा है नींबू खट्टा किस कारण से होता है, आप सभी को बताना है। देखिए जो आपका छिहत्तर पदों पर बिहार पुलिस मद्य निषेध का एग्जाम हुआ था, उसमें एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो इस सेशन का देखिए आपका पहला प्रश्न ही आपसे पूछा जा रहा है कि नींबू खट्टा किस कारण से होता है, यानी कि किस अम्ल से होता है, आप सभी को बताना है। तो देखिए प्रश्न एक का आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, साइट्रिक अम्ल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। देखिए नींबू में जो अम्ल पाया जाता है उस अम्ल का नाम है साइट्रिक अम्ल। साइट्रिक अम्ल के कारण ही आपका नींबू जो होता है क्या होता है, खट्टा होता है। इसके अलावा मैं कुछ अति महत्वपूर्ण अम्लों के बारे में बताता हूँ। जो आपका अमाशय है, जो आपका अमाशय है, अमाशय रस में आपका हाइड्रोक्लोरिक यानी कि एच सी एल अम्ल पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर आपसे इमली में पूछ लिया जाए इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो आप सभी ध्यान रखिएगा टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। कौन सा अम्ल पाया जाता है, टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपसे अगर सिरका में पूछा जाए कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो आप सभी ध्यान रखिएगा सिरका में जो अम्ल पाया जाता है वो आपका एसिटिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, साइट्रिक अम्ल, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे अब हम लोग आते हैं। अगला प्रश्न आपसे देख लीजिए पूछा जा रहा है दो नंबर, वायु एक है, वायु क्या है आप सभी को बताना है। जो आपका वायु है वही वायु क्या है आप सभी को बताना है।
तो देखिए इस प्रश्न का अगर आपके आंसर का बात किया जाए तो वायु जो होता है कई सारे गैसों का मिश्रण होता है, जिसमें आपका सी ओ टू भी है, आप समझ सकते हैं ओ टू भी है, उसमें आपका आर्गन भी है, नाइट्रोजन भी है। तो आयु जो वायु होता है आपका क्या होता है, गैसों का मिश्रण होता है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तीन नंबर पूछा जा रहा है, विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा असत्य है। विरंजक चूर्ण के लिए आपको असत्य बताना है कौन सा होता है। तो देखिए अगर मैं बात करूं विरंजक चूर्ण का, तो विरंजक चूर्ण का आपका अगर रासायनिक सूत्र पूछा जाए तो इसका होता है C A whole C O C L C L, यानी कह सकते हैं C A O C L two इसका क्या होता है, रासायनिक सूत्र होता है, ध्यान रखिएगा। आपसे नहीं का बात किया जा रहा है तो आप सभी बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो अगर मैं इस प्रश्न के सही जवाब की बात करूं तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी कि ए हो जाएगा, जल में अधिक विलय होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, यही कथन क्या होता है, असत्य है प्रश्न तीन के लिए, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न चार नंबर पूछा जा रहा है, पारद धातु मिश्रण है। पारद धातु किस किस धातु का मिश्रण है आप सभी को बताना है। तो देखिए जो पारद धातु आप है वह क्या है, जिसे हम हम लोग क्या बोलते हैं, अमलगम बोलते हैं। इस पारद धातु को हम लोग क्या बोलते हैं, अमलगम बोलते हैं, अमलगम बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। क्या बोलते हैं, अमलगम बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर बात किया जाए इस प्रश्न का तो ये जो होता है आपका, ये क्या हो जाएगा आंसर, जल्दी से आप सभी बताइए। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी, परद युक्त मिश्र धातु होती है कौन, पारद धातु, जिसे हम लोग अमलगम बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, पांच नंबर पूछा जा रहा है, कोयले का सामान्य प्रकार है। कोयले का सामान्य प्रकार आप सभी को बताना है। तो देखिए अगर कोयले का सर्वोच्च प्रकार पूछा जाए यानी कि उच्चतम प्रकार प्रकार पूछा जाए तो वो आपका एंथ्रेसाइट है। क्या है, एंथ्रेसाइट है। लेकिन इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि आपका सामान्य प्रकार पूछा जा रहा है, तो जल्दी से इस प्रश्न का सही जवाब कीजिए। तो सामान्य प्रकार इसका हो जाएगा बी टू मीनस। क्या हो जाएगा, बी टू मीनस, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न पे हम लोग आते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, छह नंबर पूछा जा रहा है, भारत की राष्ट्रीय स्तनी है। भारत की राष्ट्रीय स्तनी आपको बताना है। तो भारत की जो राष्ट्रीय स्तनी यानी कि राष्ट्रीय पशु जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बाघ हो जाएगा। और इसका जो वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है, यानी कि पेंथला टाइग्रिस होता है। क्या होता है? पेंथला टाइग्रिस होता है, ध्यान रखिएगा। क्या होता है? पेंथला टाइग्रिस होता है। अगर आपसे पक्षी का बात किया जाए तो मयूर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे अब हम लोग आते हैं। अगला प्रश्न सात नंबर पूछा जा रहा है, नृशंस प्राणी कौन सा है? नृशंस प्राणी कौन सा है आप सभी को बताना है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, यानी कि हवेल हो जाएगा, यही निशंस प्राणी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, जो समुद्र में रहने वाला है, ठीक है ना। चलिए आ जाइए, अब आप आठ नंबर प्रश्न पे थोड़ा सा छोटा कर देते हैं प्रश्न को, देख लीजिए थोड़ा सा छोटा कर दिए हैं। आठ नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, जल से बाहर निकल निकाल लिए जाने पर मछलियां मर जाती है क्योंकि? देखिए जो जल से बाहर मछली को निकाला जाता है तो मछली क्यों मर जाती है, आप सभी को बताना है कि कारण क्या है कि मछलियां मर जाती है। तो देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यानी किसी वे सांस ले वे सांस नहीं ले पाती है, मछलियां सांस नहीं ले पाती है बाहर निकालने के बाद, ठीक है ना। और मछलियां किसके द्वारा सांस लेती है, तो आप सभी ध्यान रखिएगा गिल्स के द्वारा सांस लेती है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न आ जाइए, प्रश्न नंबर नौ पे। नौ नंबर प्रश्न का रहा है, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं, आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नृत्य के द्वारा पहचानते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, ऑप्शन कट गया है, मैं नीचे थोड़ा ऑप्शन है मैं दिखा देता हूँ। दस नंबर प्रश्न कह रहा है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? कितने दांत दो बार विकसित होते हैं आप सभी को बताना है। तो देखिए मनुष्य के पूरे जीवन काल में अगर बात किया जाए तो बीस जो दांत हैं वह दांत क्या होते हैं, दो बार विकसित होते हैं, ठीक है ना, दो बार विकसित होते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए, प्रश्न नंबर क्या कह रहा है ग्यारह, तरंगे जो कि धातुओं में संचरित होती है, तरंगे जो धातु में संचरित होती है आप सभी को बताना है कि उस तरंग का क्या नाम है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए और दो दोनों, यानी कि अनुदैर्ध्य तरंग भी और अनुप्रस्थ तरंग भी क्या होती है, धातुओं में संचारित होती है। आप सभी ध्यान रखिएगा, तरंग जो होता है तरंगों को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन, एक यांत्रिक तरंग होता है, क्या होता है, एक यांत्रिक तरंग होता है, और एक तरंग क्या होते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंग होते हैं, ध्यान रखिएगा। जो यांत्रिक तरंग होता है यह ठोस द्रव गैस में संचरित होती है, ठीक है ना, समझ रहे हैं बात को? और इस यांत्रिक तरंग को हम लोग कितने भागों में बांटते हैं? दो भाग में। कौन कौन? अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य। तो अनुप्रस्थ जो तरंग होता है, ध्यान से सुनिएगा, प्रकाश में संचालित होता है, जबकि अनु सॉरी अनुदैर्ध्य तरंग क्या होते हैं, यानी कि ध्वनि में संचालित होते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए, बारह नंबर, एक चाबी भरी घड़ी में घड़ी की कमानी में किस प्रकार की ऊर्जा होती है? एक चाबी भरी गाड़ी में घड़ी की कमानी में किस प्रकार की ऊर्जा होती है, आप सभी को बताना है। तो इसमें स्थितिज ऊर्जा होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न तेरह नंबर है, एक रॉकेट जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वह है, यानी कि रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है आप सभी लोगों को बताना है। तो देखिए अगर रॉकेट का बात किया जाए तो रॉकेट जो है आपका, तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गति के तृतीय नियम, यानी कि न्यूटन के। अगला प्रश्न आपका चौदह नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विटामिन कुपोषण के कारण नहीं होता है? तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एस्कॉर्बिक। एस्कॉर्बिक रोग विटामिन सी की वजह से होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। पंद्रह नंबर प्रश्न पूछ रहा है आपसे, निम्नलिखित में कौन सी वास्तविक मछली नहीं है? वास्तविक मछली कौन सी नहीं है आप सभी को बताना है। तो देखिए मछली जो होती है यानी कि असमतापी जंतु होता है, इस बात को आप सभी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। पूछा जाता है कि मछली समतापी है या असमतापी है, तो मछली क्या है, असमतापी जीव है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो इसके लिए हमारा आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए आप सभी। प्रश्न पंद्रह का सही जवाब क्या होगा? तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रजत मीन। बाकी उड़न मीन, चढ़ने वाली मीन और फुसफुस मीन, ये तीनों क्या है, वास्तविक मछली है, जबकि रजत मीन वास्तविक मछली नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, आपसे पूछा जा रहा है सोलह नंबर, फल के रस के खमीकरण के दौरान कौन सी गैस पैदा होती है? फल के खमीकरण के दौरान कौन सी गैस पैदा होती है, आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। इस प्रश्न का आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सी ओ टू, जिसकी मात्रा वायुमंडल में zero point zero three percent पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आप सभी आ जाइए। सत्रह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, यानी कि मरुद्भिद अनुकूलन में पत्तियां रूपांतरित हो जाती है। मरुद्भिद अनुकूलन में पत्तियां किस रूप में रूपांतरित हो जाती है, आप सभी को बताना है। तो अगर इस प्रश्न का सही जवाब का बात किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, जल्दी से आप सभी बताइए।
तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, शूल में परिवर्तित हो जाती है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अठारह नंबर, शीत निष्क्रियता पाई जाती है। शीत निष्क्रियता किसमें पाई जाती है आप सभी लोगों को बताना है। तो शीत शीत निष्क्रियता आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी कि बी हो जाएगा इसका सही जवाब, यानी कि प्राइमेटर्स में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए, छोटा कर देते हैं थोड़ा सा प्रश्न को। उन्नीस नंबर, फेफड़े का पृष्ठ क्षेत्रफल बढ़ जाता है। फेफड़े का पृष्ठ क्षेत्रफल किस कंडीशन में बढ़ जाता है आप सभी लोगों को बताना है। तो अगर इस प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रक्त वाहिनियों के द्वारा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए, प्रश्न नंबर कौन सा है, बीस। किस प्रकार के कोशिका विभाजन में गुणसूत्र के जोड़े बनते हैं? किस प्रकार के कोशिका विभाजन में गुणसूत्र के जोड़े बनते हैं आप सभी लोगों को बताना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अर्धसूत्री विभाजन, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इक्कीस नंबर, निम्नलिखित में कौन सी पाचक ग्रंथि नहीं है? कौन सी पाचक ग्रंथि नहीं है आप सभी लोगों को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गुर्दा और फुसफुस, ठीक है ना। चलिए ये खून का क्या करता है, शुद्धिकरण करता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, बाईस नंबर, गुआनिन और साइटोसिन जुड़े होते हैं। गुआनिन और साइटोसिन किसके द्वारा जुड़े होते हैं आप सभी लोगों को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, तीन हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न को आप सभी देख लीजिए। अगले प्रश्न देखिए, ये प्रश्न थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, मिसप्रिंट हो गया है। चलिए मिसप्रिंट नहीं, केवल ऑप्शन गलत हो गया है। चलिए देखिए तेरह नंबर प्रश्न का रहा है, मेढक का रेडिपोल किस रूप में प्रतिकूलित होता है? मेढक का रेडिपोल किस रूप में प्रतिकूलित होता है आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यानी कि बी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, एमोनोटेलिक, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न देख लीजिए, चौबीस नंबर, चुंबकीय क्षेत्र में रखे धारावाही चालक तार पर रखते हुए बल की दिशा मिलती है, किसके नियम के द्वारा मिलती है? तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए, फ्लेमिंग के बाएं हाथ नियम से मिलता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए, पच्चीस नंबर, एक अवतल लेंस के सामने एक वस्तु रखी है, निम्नलिखित निर्मित प्रतिबिंब हमेशा एक अवतल लेंस के सामने किस प्रकार के प्रतिबिंब बनता है किसी वस्तु का, आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सीधा होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
अगला प्रश्न आपसे है 26 नंबर, एफ बराबर are to, यानी कि एफ बराबर are to आप सभी को पता है कि फोकस दूरी क्या होती है, त्रिज्या की आधी होती है। तो अगर बात किया जाए कि यह किसके लिए मान्य है तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, यह अवतल और उत्तल दोनों दर्पणों के लिए मान्य होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, 27 नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, जब ध्वनित तरंगे चलती है तो ए अपने साथ डैश ले जाती है, तो ए अपने साथ क्या ले जाती है, ऑप्शन नंबर सी ऊर्जा, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है 28 नंबर, रॉकेट डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है। रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है आप सभी लोगों को बताना है। तो देखिए जो रॉकेट के कार्य करने का जो सिद्धांत है वो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी कि डी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है 29 नंबर, एक किरण एक अवतल दर्पण पर आपतित होती है, अगर यह किरण मुख्य अक्ष के समानांतर होती तो परावर्तित किरण कहाँ से गुजरती, आप सभी लोगों को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए जल्दी से आप लोग कमेंट में आंसर कीजिए क्या होगा। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, फोकस से होकर के गुजरती है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, 30 नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, पैर की हड्डी क्या होती है आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, खोखली होती है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है 31 नंबर, मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती है। मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियों की कुल संख्या 29 होती है। इसको बिहार पुलिस ने पूछा है इस प्रश्न को, ऑप्शन में 28 भी दिया जाता है, आप सभी ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न देख लीजिए 32 नंबर, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है। आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि क्रोमग्न मानुष हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न 33 नंबर है, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है। माँ पौधे की भांति पौधा किसमें मिलता है आप सभी को बताना है। तो बीज से भी मिलता है और कटा तना से भी, इसलिए इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए 35 नंबर, 80% से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ है। 80% से अधिक पाए जाने वाला पदार्थ क्या है, जल है। जल का आणविक सूत्र क्या होता है, सी एच टू ओ होता है, ध्यान रखिएगा।
चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न देखिए डबल टाइप हो गया है, आप सभी बता दीजिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न को देख लीजिए। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर है, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? हरविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था, आप सभी को बताना है। तो देखिए जो आपका हरविंद खुराना जी हैं ये भारतीय मूल के क्या है, अमेरिकी वैज्ञानिक हैं। इन्होंने जीन के संश्लेषण किए थे, यानी कि जेने, जेनेटिक कोड की खोज की थी, इसलिए उन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ध्यान रखिएगा। तो इसलिए इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जीन संश्लेषण, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपके अड़तीस नंबर है, संसार का सबसे बड़ा पुष्प बताना है आपको। संसार का सबसे बड़ा पुष्प क्या होता है, यानी कि रिफ्लेसिया होता है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर आपसे छोटा पूछ लिया जाए कि छोटा कौन सा होता है तो आप बता दीजिएगा बुल्फिया होता है छोटा, ध्यान रखिएगा। क्या होता है, बुल्फिया होता है छोटा, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे आ जाइए उनतालीस नंबर, तना कटा आमतौर से किसे प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? तना कटे आमतौर से किसे प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है, आप सभी को बताना है। तो इसके लिए जो प्रयोग किया जाता है वो किसका किया जाता है, आप सभी बताइए जल्दी से। तो गन्ना का किया जाता है, जिसे हम लोग ईख बोलते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, मटर पौधा है, मटर किस कुल का पौधा है आप सभी को बताना है। तो मटर जो है साग है, क्या है, साग कुल का पौधा है, आप सभी ध्यान रखिएगा। तो आज के इस सेशन में हम लोग 40 ही अति महत्वपूर्ण विज्ञान के प्रश्नों को कवर किए हैं, जो किसी ना किसी रूप से आपके बिहार पुलिस, बिहार फायरमैन और बिहार मद्य निषेध के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आधारित था। तो अगर किसी भी प्रश्न को लेकर के आप सभी को कोई डाउट है तो नंबरिंग के साथ उसे कमेंट में ज़रूर बताइए। सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज के सेशन को हम लोग यहीं पर अब ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।